हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम जानेंगे Russia और Ukraine War से संबंधित जितना भी फैक्ट्स है, जितना भी जानकारी है जो आपके एग्जाम के लिए एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो, ये सारे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि Russia और यूक्रेन हाल ही में जो युद्ध कर रहे हैं, इनसे पहले ये सोवियत संघ के अंतर्गत आते थे। सोवियत संघ यानी कि सोवियत यूनियन यूएसएसआर के अंतर्गत आते थे। तो यूएसएसआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Union Union of Soviet Socialist Socialist Republic Republic. USSR का फुल फॉर्म होता है Union of Soviet Socialist Republic. इनका स्थापना कब होता है? इसका स्थापना होता है 1922 के अंतर्गत। इसका स्थापना होता है 1922 में और इसमें कुल मेंबर टोटल 15 कंट्री शामिल थे इतने टोटल 15 कंट्री। इन 15 देशों में से Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Estonia, Latvia, Lithuania, Ukraine, Moldova, Belarus और Russia, ये सब इसमें शामिल थे सोवियत संघ के अंतर्गत। ये सोवियत यूनियन यानी कि जो सोवियत संघ था ये यूरोप कंटिनेंट में आता है, यूरोप कंटिनेंट। और यूरोप कंटिनेंट का सबसे लार्जेस्ट कंट्री कौन है? Russia है। सबसे बड़ा है Russia और सेकंड लार्जेस्ट है यूक्रेन, सेकंड लार्जेस्ट यूक्रेन, ये याद रखो, यूक्रेन और Russia. देखो, या आपके एग्जाम में जो सवाल बनेगा, पहला ये सवाल है कि सोवियत संघ का स्थापना कब हुआ था? इसका स्थापना होता है 1922 में। इसमें कितना देश शामिल थे? ये आपका सवाल 15 कंट्री। और एक इनका विखंडन कब होता है, डिवीजन कब होता है, ये भी आपके एग्जाम में पूछेगा। डिवीजन यानी कि इसका जो विखंडन, ये सारे जो 15 देश है इनका विखंडन हुआ था 1991 के अंदर। 1991 के अंदर इसका विखंडन होता है सोवियत संघ का। अब हम यूक्रेन की ज्योग्राफी को समझेंगे। देखो ये है यूक्रेन और यूक्रेन की राजधानी ये कीव है। ये देखो अभी ये यूक्रेन के आसपास में, इसके पड़ोस में जितना भी कंट्री है ये आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। देखो यूक्रेन के जो नॉर्थ में है बेलारूस, यूक्रेन के नॉर्थ में बेलारूस, ईस्ट में Russia, ईस्ट में Russia. यहाँ आ जाओ, ये वेस्ट में, वेस्ट में है पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगेरी। ये आपका साउथ, ये वेस्ट, साउथ वेस्ट में है मोल्डोवा और रोमानिया, और साउथ में है ब्लैक सी और अजोव सी, ब्लैक सी और अजोव सी। फिर एक बार देख लो, ये है यूक्रेन, यूक्रेन के ईस्ट में है Russia, नॉर्थ में है बेलारूस, वेस्ट में है पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगेरी और साउथ वेस्ट में है मोल्डोवा और रोमानिया और साउथ की ओर है ब्लैक सी और अजोव सी। ध्यान रखो one important thing, Black Sea और Azov Sea, Ukraine and Russia are separated by the Kerch Strait, Kerch Strait which connects Black Sea and Azov Sea. याद रखो यूक्रेन और Russia को सेपरेट करने वाला स्ट्रेट है कर्च स्ट्रेट और ये कर्च स्ट्रेट आपका जो काला सागर है और अजोव सागर, ये दोनों को कनेक्ट करता है कर्च स्ट्रेट। याद रखो एग्जाम्स के लिए बहुत ही अति महत्वपूर्ण है कर्च स्ट्रेट। देखो आज का जो यूक्रेन और Russia का जो कन्फ्लिक्ट है, जो विवाद है, इसको समझने से पहले इसका जड़ कहाँ से शुरुआत होता है इसको पहले समझते हैं। देखो ये है क्रीमिया। सन 2014 में Russia क्रीमिया के ऊपर अटैक करता है और इसको अपना कब्जे में ले लेता है। जैसे काफ़ी सारे जो डेवलप कंट्री है जैसे कि फ्रांस, जर्मनी, यूएसए, जैसे काफ़ी सारे कंट्री इसको निंदा करते हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए ऐसे कहते हैं। और एक कंट्री था जो ऑर्गेनाइजेशन था डेवलप कंट्री का, जैसे जी एट कंट्री नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन भी था, इनमें से Russia को निकाला गया। ये क्रीमिया के ऊपर अटैक किया, इसके वजह से Russia को बाहर कर दिया गया और रह गया G seven country. G seven country आपके एग्जाम के लिए जी सेवन कंट्री का मेंबर कितना है और कौन कौन सा, ये इंपॉर्टेंट है। जी सेवन कंट्री का मेंबर है, एक ट्रिक है G F juice, G F juice. तो जी सेवन कंट्री का अभी जो मेंबर है Germany, France, Japan, USA, Italy, Canada and England, ये जी सेवन कंट्री का मेंबर है। 2014 में Russia भी शामिल था और ये जी एट कंट्री कहलाता था, ठीक, अभी जी सेवन रह गया ये Russia. तो ये तो 2014 का घटना हुआ। 2014 के बाद फिर एक समझौता होता है जिसको मिन्स्क समझौता कहते हैं। ये कहाँ हुआ था? बेलारूस। बेलारूस के राजधानी मिन्स्क में हुआ था। कहाँ हुआ था? मिन्स्क के अंदर एक समझौता होता है, जिस समझौते के कारण अभी देखो ये जो यूक्रेन ना 2017 में नाटो ज्वाइन करना चाहता है। नाटो, नाटो होता क्या? देखो ये नाटो और एक है यूरोपियन यूनियन, एक है यूरोपियन यूनियन। इसको समझो आपके एग्जाम के लिए क्या महत्वपूर्ण है नाटो और यूरोपियन यूनियन। पहले तो ये समझ लो नाटो का फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation, North Atlantic Treaty Organisation. इसमें कुल 30 मेंबर है, इसमें कुल 30 मेंबर है और इसका स्थापना होता है चार अप्रैल, चार अप्रैल 1949 में इसका स्थापना होता है। यूरोपियन यूनियन में कुल कितना है? 27 मेंबर है, कुल 27 है। जो यूरोपियन और नाटो इन दोनों का जो मेंबर लगभग सेम ही है पूरा सारे। तो ये देखो, और इन दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स में है।
ब्रुसेल्स कहाँ है? बेल्जियम के अंदर, ब्रुसेल बेल्जियम। ये आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव में जब ये यूक्रेन चाहता है कि नाटो ज्वाइन करने के लिए, तो ये Russia विरोध करता है। क्यों? देखो ये सबसे पहले जितना भी कंट्री जो डिवीजन हुए थे, जो टूट के बिखर गए थे, ये पहले 1922 में, 1922 से 1991 तक, 1991 तक ये एक ही सोवियत संघ कहलाते थे ये सारे। तो इसलिए ये Russia विरोध किया कि नाटो ज्वाइन मत कर, तो क्योंकि ये नाटो ज्वाइन यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करना चाह रहा था। तो और अभी जो जड़ का जो मेन ये भी है, ये नाटो और यूरोपियन वजह से ही ये युद्ध में कूद पड़ा, और अभी ये दोनों, ये नाटो और यूरोपियन यूनियन इसको साथ भी नहीं दे रहे। ये तो अलग मुद्दा है, हम अपना एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे। देखो ये यूक्रेन और ये Russia, और Russia क्या करता है, ये है डोनबास एरिया, ये है डोनबास रीजन, जहाँ लुहान्स्क और डोनेट्स्क को, इन दोनों को क्या करता है, अलग कर देता है और कहता है कि मिन्स्क समझौता के तहत इन दोनों को, विवादीय क्षेत्र था, इनको अलग घोषित कर देता है। और इन समझौता में ये था कि अगर यूक्रेन के अंदर कोई अगर विवादीय क्षेत्र रहेगा और ये चाहेगा कि सेपरेट कंट्री होना चाहता है, स्वतंत्र होना चाहता है, तो इसको अलग किया जाएगा। ये मिन्स्क समझौता में था और ये Russia इन दोनों को अलग कर देता है। और ये देखो अभी जो यूक्रेन के अंदर जो फैक्ट के एग्जाम के लिए, यूक्रेन के अंदर दो न्यूक्लियर पावर प्लांट है, एक है चेरनोबिल न्यूक्लियर प्लांट है, एक है जपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट। लिख लो, एक है Chernobyl nuclear power plant, next है जपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट। लिख लो, Zaporizhzhia nuclear power plant is the largest nuclear power plant of Ukraine, और यूरोप की बड़ा, सबसे बड़ा ये न्यूक्लियर पावर प्लांट था। और एक चीज जो यूक्रेन का तो ये फैक्ट है। दूसरा, अभी हाल ही में एंटोनोव 225 कार्गो प्लेन, जो यूरोप का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट है, ये यूरोप का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट है, हाल ही में इसको मरिया भी कहते थे, इसको मरिया, इसको मरिया नाम से भी जाना जाता है। ये मरिया को मार दिया Russia ने, मरिया को मार दिया Russia ने। फिर से कह रहा हूँ, देखो मरिया है जो, इसको एंटोनोव 225 कार्गो प्लान भी कहते हैं, इसको मरिया भी कहा जाता है। मरिया अभी हाल ही में युद्ध में Russia ने इसको मार गिरा। ये कहाँ ये स्थापित था? ये हस्तोमोल एयरक्राफ्ट यूक्रेन कीव के अंदर ये मरिया को स्थापित किया गया था। नेक्स्ट देखो आपके एग्जाम के लिए, यूरोप में एक ग्रासलैंड है जो यूक्रेन के अंदर स्थित है, जिसको कहते हैं स्टेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टेप्स, ये याद रखना। यूरोप में एक ग्रासलैंड है जो यूक्रेन के अंदर है, इसको कहा जाता है स्टेप्स कहा जाता है, इसको स्टेप्स कहा जाता है। देखो आपको फिर से समझा रहा हूं क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। देखो यूक्रेन, यूक्रेन के नॉर्थ में है बेलारूस, ईस्ट में है Russia, वेस्ट में है पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगेरी, ये है साउथ वेस्ट। साउथ वेस्ट में है मोल्डोवा और रोमानिया। साउथ में है ब्लैक सी और अजोव सी, काला सागर और अजोव सागर है। एक चीज याद रखना, यूक्रेन और Russia को ये दोनों को अलग करने के लिए कौन सा है? कर्च स्ट्रेट। और ये दोनों काला सागर और अजोव सागर को ये जोड़ता भी है कर्च स्ट्रेट, याद रखना। यूक्रेन के अंदर दो न्यूक्लियर पावर प्लांट है, एक है चेरनोबिल और एक है जपोरिजिया। यूक्रेन का जो एक यूक्रेन के अंदर स्थित है जो यूरोप का एक ग्रासलैंड है जिसको कहते हैं स्टेप्स, और यूक्रेन का राजधानी है कीव, और इनका जो प्रेसिडेंट कौन है? जेलेंस्की, यानी कि वोलोडिमिर जेलेंस्की है, ये भी याद रखना। और अभी हाल ही में एंटोनोव 225 कार्गो प्लान जो यूरोप का लार्जेस्ट, यानी कि ये पूरी दुनिया का लार्जेस्ट है, सिर्फ यूरोप का नहीं पूरी दुनिया का जो लार्जेस्ट कार्गो प्लेन था, ये कहाँ था? हस्तोमिल एयरक्राफ्ट यूक्रेन कीव के अंदर था। इसको मरिया के नाम से भी जाना जाता था, Russia के द्वारा ये मारा गया। और ये देखो G eight country, G eight country 2014 तक था, जी सेवन कंट्री अभी है। जी सेवन कंट्री का जो मेंबर है Germany, France, Japan, USA, Italy, Canada and England. अब है नाटो, नाटो में 30 मेंबर है। इसका ग-, इसका स्थापना होता है 4 अप्रैल 1949 में। यूरोपियन यूनियन में 27 मेंबर है। इनके दोनों का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल, बेल्जियम के अंदर। ये आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। और बाकी सारे फैक्ट फिगर जानने की कोई ज़रूरत नहीं, जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है बस इतना ही जान लो, बस ये ही आपके एग्जाम के लिए आएगा, बस ये ही समझ लो। देखो इस युद्ध में Russia ukraine के ऊपर दो बम गिराया था, एक है वैक्यूम बम, दूसरा क्लस्टर बम। ये हाल ही में न्यूज में है। क्यों? देखो वैक्यूम बम, वैक्यूम बम होता क्या है? वैक्यूम बम को एरोसोल बम भी कहते हैं। ये जहां भी गिरता है इसी एरिया के इसके आसपास में जितना भी ऑक्सीजन है सभी को एब्जॉर्ब कर लेता है और एक हाई टेम्परेचर के साथ बम्बार्डमेंट होता है। जब बम्बार्डमेंट होने के बाद सारे ऑक्सीजन इस जगह ऑक्सीजन शून्य हो जाता है, यानी कि वैक्यूम हो जाता है, इसको वैक्यूम बम कहते हैं। मान लो किसी एरिया में ये गिरा, जहां गिरेगा इसके आसपास में जितना भी ऑक्सीजन होगा ये सारे को एब्जॉर्ब करेगा और यहाँ एक हाई टेम्परेचर के साथ ये बम्बार्डमेंट होगा, यानी कि इस क्षेत्र जहाँ ये गिरा हुआ है इसी एरिया में पूरा वैक्यूम हो जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन नील हो जाएगा। इस तरह का एक क्लस्टर बम, मान लो ये एक बम है, इसी बम के अंदर कई सारे छोटे छोटे ऐसे बम होंगे। ये जहां भी गिरेगा, जिस एरिया में इसको छोड़ा जाएगा, जहां ये गिरेगा इसी एरिया में ये जो, जो अंदर में जो छोटा छोटा बम है ये सब बिखरेगा एक क्लस्टर में, अलग अलग जगह पे जाके ये सब गिरेगा, अलग अलग जगह के ये एक क्लस्टर में, एक एरिया में अलग अलग जगह पे ये जाके गिरेगा, जिसको क्लस्टर बम कहते हैं। ये याद रखना, एक तो वैक्यूम बम, दूसरा क्लस्टर बम, ये आपके एग्जाम के लिए पूछ सकता है। और देखो जब इस युद्ध में हमारे भारतीय जो लोग फंसे हुए हैं, इसीलिए हम ऑपरेशन गंगा चला रहे हैं। ऑपरेशन गंगा नाम से एक ऑपरेशन चल रहा है। जितने भी भारतीय यूक्रेन के अंदर फंसे हुए हैं इसको इवैक्यूएट करने के लिए ऑपरेशन गंगा चल रहा है। और इसी ऑपरेशन गंगा यानी कि ऑपरेशन गंगा के अंदर हमारे एक एयरक्राफ्ट है जो इंडिया का लार्जेस्ट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, नाम बताओ, इसका है सी सेवन ग्लोब मास्टर। याद रखना ये भी अभी सुर्खियों में है, सी सेवन ग्लोब मास्टर जो इंडिया का लार्जेस्ट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, इसको बोइंग कंपनी ने बनाया था, बोइंग कंपनी, ये भी याद रखना। ऑपरेशन गंगा, यूक्रेन से फंसे हुए भारतीयों को निकालने के लिए, C seven Globemaster, C seven Globemaster ये इंडिया का लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट है ट्रांसपोर्ट, यानी कि ये बोइंग कंपनी ने इसको बनाया था। देखो कुछ फैक्ट Russia के बारे में भी जान लेते हैं। Russia का कैपिटल है मॉस्को, यहाँ लैंग्वेज बोले जाते हैं रूसी भाषा। यहाँ अपर हाउस और लोअर, जैसे कि हमारे इंडिया में अपर हाउस और लोअर हाउस, राज्यसभा और लोकसभा होता है, इसी तरह यहाँ का भी जो अपर हाउस को संघीय परिषद कहते हैं, लोअर हाउस को सीनेट डुमा कहते हैं। यहाँ का जो करेंसी है रशियन रबल, करेंसी है रबल। वर्ल्ड्स डीपेस्ट लेक, सबसे गहरा झील यहाँ है, जिसको बैकाल लेक कहता है, बैकाल झील। नेक्स्ट यहाँ के कुछ रिवर भी इंपॉर्टेंट है, Ob river, Lena river, Amur river, जो Russia के अंदर है। और Russia का प्रेसिडेंट को तो पता है आपको, Russia का प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन। आपसे अगर रिवर पूछे तो यूक्रेन के अंदर भी एक रिवर है जो कीव सिटी है, कीव सिटी निपर, निपर रिवर के पास में है, कीव, कीव सिटी जो यूक्रेन की कैपिटल है। ठीक, देखो आज की क्लास में हमने जितना फैक्ट और फिगर डिस्कशन किया, ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसको नोट डाउन करो और इसको पढ़ाई करो। और एक चीज़ है, आप अभी जो फिलहाल जो संघर्ष चल रहा है Russia और यूक्रेन के बीच में, आप न्यूज़ चैनल में मत उलझो और आप ये, ये, ये डिस्कशन, ये एनालिसिस मत किया करो कि मोदी ने क्या नहीं कर दिया, हाँ यूएस के प्रेसिडेंट ने क्या नहीं किया, ये इनो, इनो, ये, ये इसमें मत जाओ। आपका काम ये नहीं है, आपका काम सिर्फ पढ़ना है और जो आपके लिए रिलीवेंट है बस ये ही करो। जैसे कि हमने आज जितना भी सवाल किया इसमें ही सवाल आपके लिए बनेंगे, बस यही पढ़ो। आप डिस्कशन मत करो, एक ब्यूरोक्रेट की तरह मत सोचो कि ये होना चाहिए। अगर मान लो आप सोच भी लेते हो तो क्या होगा, आपका जो सोच काम में आएगा नहीं आएगा। तो जो देश कर रहा है, यानी कि जो भारत कर रहा है, जो बाकी देश भी कर रहे हैं, वो अपना करेंगे। आपका काम है पढ़ाई करना। पहले आप नौकरी निकालो, फिर बाद में आप जो बनोगे आपका काम भी माना जाएगा। आपका भी प्राइमरी गोल है और प्राइमरी टास्क है पढ़ना। सिर्फ पढ़ाई करो, इस कन्फ्लिक्ट में मत आओ। इस कन्फ्लिक्ट से जितना भी सवाल है ये तो है, और आगे जो होगा अपडेट दिया जाएगा। तब तक पढ़ाई करो, खुश रहो।